हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि गार्गी पुरस्कार का वितरण किस दिन किया जाता है, साथ ही सरस्वती की पूजा किस दिन की जाती है और लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा किस दिन की जाती है। यानी कि आज मैं आपको बताऊंगा मेले और त्योहार राजस्थान लोक कला संस्कृति के अंदर, जिसके अंदर हम जानेंगे क्या कि उल्लू की पूजा किस दिन होती है। अरे ये क्या बोल दिया, उल्लू की पूजा? हाँ, शास्त्रों में कहीं कहीं कहा गया है कि उल्लू की पूजा होती है। किस दिन होती है? जिस दिन किसकी होती है। चलिए शुरू करते हैं कार्तिक मास को और देखते हैं कि कब किसकी पूजा की जाती है। मेले उत्सव और त्यौहार हम पढ़ रहे थे, जिसके अंदर आज देखिए, आज शुरू करेंगे हम कार्तिक मास। हम पहले श्रावण भादवा पढ़ चुके हैं, आज हम करेंगे कार्तिक मास की जो शुरुआत है वो यहाँ से आज होने वाली है। कार्तिक मास देखिए, सबसे पहले हम लेंगे कृष्ण पक्ष। इसका कृष्ण पक्ष के अंदर आएगा क्या आएगा? कृष्ण पक्ष की जो चतुर्दशी, कृष्ण पक्ष की जो चतुर्थी है। कार्तिक मास सबसे पहले तो आता किस महीने में है देख लीजिए। इसके लिए मैंने एक वीडियो अलग से बना रखा है कि कौन सा महीना किस हिंदी माह जो है कौन से महीने के अंदर आता है, इसके लिए मैंने अलग से क्लास ले रखी है। आप आई बटन में जाकर उसे देख सकते हैं और साथ ही आप उसको एकदम क्लियर कर सकते हैं कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष के बारे में। तो चलिए आगे देखते हैं। कार्तिक मास जो आता है ये आता है अक्टूबर और नवंबर के बीच में। कब आता है? अक्टूबर और नवंबर के अंदर आता है ये। और इसका जो है कृष्ण पक्ष हम पहले जान लेते हैं। कृष्ण पक्ष के अंदर आता है सबसे पहला त्योहार जो आता है वो है कौन सा त्योहार है? करवा चौथ का त्योहार। करवा चौथ का त्योहार है। जी हाँ, ये वही त्योहार है जिस दिन महिलाएं जो है अपने पति की दीर्घायु के लिए पूजा करती है और व्रत रखती है। महिलाएं पति की दीर्घायु के लिए व्रत रखती है और कब अपना व्रत तोड़ती है? ये तोड़ती है रात को, शाम को चांद जब निकल जाता है उसे देखकर ही अपना व्रत तोड़ती है। करवा चौथ आता कब है? ये आता है कार्तिक की, कार्तिक की जो कृष्ण चतुर्थी होती है, चतुर्थी, इस दिन यह आता है। इस चीज को आप हमेशा ध्यान रखिएगा, शादीशुदा या फिर कोई सा भी हो, शादीशुदा नहीं है तो भी आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आपके एग्जाम में आने वाला है क्वेश्चन कि करवा चौथ का त्यौहार कब मनाया जाता है। इस दिन में जो है चौथ माता की पूजा होती है और चौथ माता का मंदिर बना हुआ है सवाई माधोपुर के अंदर। और इस दिन महिलाएं पति की दीर्घायु के लिए व्रत रखती है और चांद को देखकर उनको अर्घ देकर ही अपना, चांद को अर्घ देखकर ही अपना व्रत तोड़ती है। ठीक है, अब देखिए आगे करवा चौथ की बात आती है धनतेरस का त्योहार। कौन सा? धनतेरस का त्योहार। इस दिन क्या होता है? इस दिन धन्वंतरी का जन्म दिवस माना जाता है। आयुर्वेद के जो प्रणेता है, आयुर्वेद के प्रणेता कौन है? धन्वंतरी। इस दिन धन्वंतरी की पूजा की जाती है। आयुर्वेद के प्रणेता, इनकी पूजा की जाती है। कब की जाती है? धनतेरस के दिन। और आता कब है ये? कार्तिक की कृष्ण जो तेरस होती है या त्रयोदशी होती है। क्या होती है? त्रयोदशी।
इस दिन ये आता है। कौन सी? कार्तिक का कृष्ण पक्ष चल रहा है, ध्यान रखना, कृष्ण पक्ष, कार्तिक के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनतेरस आती है। इस दिन धन्वंतरी की पूजा की जाती है, जो कि आयुर्वेद के प्रणेता कहे जाते हैं, माने जाते हैं और इस रूप में वो पूजे जाते हैं। और इस दिन जो धनतेरस के दिन आपको सभी को पता है कि आभूषण खरीदे जाते हैं, आभूषण, बर्तन और वाहन खरीदना शुभ माना जाता है। इस दिन खरीदना शुभ माना जाता है। साथ ही इस दिन धनतेरस के दिन जो है यमराज की पूजा का विधान भी है। यमराज की पूजा का विधान है किस दिन? धनतेरस के दिन। और यमराज के लिए क्या करते हैं यहाँ पर? आटे का दीपक बनाकर घर के दक्षिण दिशा में रखते हैं। क्या करते हैं, किस प्रकार करते हैं? आटे का दीपक बनाकर किस दिशा में रखते हैं? यमराज की दिशा मानी जाती है दक्षिण दिशा, इसलिए वो किस दिशा में रखते हैं? दक्षिण दिशा में रखते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इससे आगे अगला त्योहार है रूप चौदस का जो है रूप चौदस। देखिए चौदस आ रहा है तो यानी कि आता है चतुर्दशी को, चतुर्दशी यानी कि चौदस, कार्तिक जो कृष्ण पक्ष है इसकी चतुर्दशी के दिन रूप चौदस का त्योहार आता है। इस दिन क्या होता है कि सौंदर्यता और स्वच्छता संबंधित यह त्योहार है। सुबह उठ उठकर सभी नहाते हैं कि हम बहुत ही सुंदर हो जाएंगे, एकदम चमक जाएंगे। इस वजह से जो है चतुर्दशी जो है रूप चौदस के रूप में मनाया जाता है और इस दिन सभी सजते संवरते हैं। तो ये है सौंदर्य और स्वच्छता का, सौंदर्य और स्वच्छता का त्योहार माना जाता है। ये सभी जो त्योहार है कार्तिक मास में आते हैं और ये दीपावली के आसपास चलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अगला जो आता है वो आता है दीपावली, यानी मुख्य जो त्योहार है कौन सा है? दीपावली का त्योहार, दीपावली। और यही वो त्योहार है जिस दिन राम वनवास से घर आए थे, अयोध्या आए थे और इस दिन जो है पूरे अयोध्या में दीपावली मनाई थी। तो उसी प्रकार पूरे भारतवर्ष में दिवाली मनाई जाती है। दिवाली के दिन सभी रात को लक्ष्मी पूजन करते हैं और इस दिन किसकी पूजा होती है? गणेश व लक्ष्मी, गणेश व लक्ष्मी पूजा। हाँ, तो गणेश और लक्ष्मी पूजा की जाती है और सरस्वती साइड में बैठी रहती है। ठीक है, तो यही वो त्योहार है, कौन सा? दीपावली का त्योहार। और सरस्वती की पूजा कब होती है? सरस्वती की पूजा स्पेशल होती है वसंत पंचमी के दिन। ठीक है, वो भी आगे आएगा, टेंशन मत लीजिए, आप पढ़ते रहिए, बस आगे नोट करते रहिए। तो अभी पूजा किसकी करनी है? दीपावली के दिन गणेश और लक्ष्मी पूजन करनी है। और इस दिन विशेष क्या है? देखिए इस दिन का कुछ विशेष भी है। इस दिन क्या हुआ था? फर्स्ट अठारह सौ तिरासी में अजमेर में, अजमेर में कौन सी है? स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती का इस दिन निधन हो गया था अठारह सौ तिरासी अजमेर में। और इसी दिन जो है महावीर स्वामी, महावीर स्वामी का निर्वाण दिवस है, निर्वाण। जैन संप्रदाय में इनके मृत्यु दिवस को क्या कहते हैं? निर्वाण दिवस। तो वो था विशेष इनका, ठीक है। इसके बाद होता है गोवर्धन पूजा अन्नकूट महोत्सव। शुक्ल पक्ष है कार्तिक का, उसकी एकम के दिन होती है गोवर्धन पूजा। और गोवर्धन पूजा के दिन एक महोत्सव मनाया जाता है, अन्नकूट महोत्सव। और वो महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? श्रीनाथ जी। श्रीनाथ जी के अंदर वहाँ क्या होता है, रात को क्या करते हैं कि जो पीले चावल होते हैं उनका एक जो है शिवलिंग टाइप बनाया जाता है बड़ा। और उस दिन होती है रात को भीलों की लूट। उसमें क्या होता है कि जो भील संप्रदाय के जो लोग हैं वो उस अन्नकूट को जो है वहाँ से उठा उठा के ले जाते हैं। उनके हाथ में कुछ नहीं होता है और वो धोती पहने होते हैं और ऊपर से कुछ भी नहीं पहना हुआ होता है उन्होंने, और उनको जो है उस चावल को लूट लूट के ले जाना होता है। जो हाथ में जितने भी वो ले जा सकते हैं वो ले जाते हैं। और ये जो चावल है, जो वहाँ के जो जैन संप्रदाय के लोग हैं, जो व्यापारी संघ के लोग हैं, वो उनसे इस चावल को खरीद कर अपनी तिजोरी में रखते हैं, जिससे कि वो मान, उनकी मान्यता है कि ये जो है उससे उनकी धन वर्षा होगी या फिर ऐसी मान्यता है उनकी कि उनसे इसकी धन में बढ़ोतरी होगी। तो उन भीलों से उस चावल को खरीदते हैं। और जो भील संप्रदाय के लोग हैं, ये इसे इसलिए इसको भीलों की लूट भी कहा जाता है। और ये होता है अन्नकूट महोत्सव श्रीनाथ जी के अंदर। कहाँ श्रीनाथ जी जो है, कहाँ पर है ये श्रीनाथ जी? मैंने आपको लोक देवता और लोक देवियों और प्रमुख मंदिरों वाली जो क्लास बताई थी उसमें मैंने बताया था। अगर नहीं देखी है तो आप आई बटन पर जाकर देख लीजिए, उसमें लिंक दे रखी है। तो चलिए, गोवर्धन पूजा अन्नकूट महोत्सव ये कब मनाया जाता है? अन्नकूट महोत्सव श्रीनाथ जी के अंदर गोवर्धन पूजा हर जगह होती है, हर गाँव गली मोहल्ले में होती है। और ये आती है कार्तिक, कार्तिक की जो शुक्ल, शुक्ल पक्ष की जो एकम होती है उस दिन ये आती है। अब इसके बाद जो आता है शुक्ल पक्ष का जो त्योहार है वो भाई दूज के, भाई दूज, भाई दूज का जो त्योहार आता है, देखिए पहले आया रक्षाबंधन श्रावण मास की पूर्णिमा को, अब आया है भाई दूज का त्योहार। इसके बाद आती है आंवला नवमी। आंवला नवमी जो है ये कार्तिक शुक्ल की नवमी के दिन आती है आंवला नवमी। और इस दिन क्या होता है, आंवले की जो है पूजा की जाती है और भोजन में भी आंवला ही खाया जाता है। किसकी? आंवला नवमी है तो आंवले की पूजा की जाएगी। आंवले के पेड़ होते हैं, आंवला होता है, आंवले की पूजा की जाती है और इन्हें आहार के रूप में खाया जाता है, आहार में लिया जाता है। समझ गए? तो अब ये आंवला नवमी। इसके बाद जो आती है दोस्तों कौन सी? ग्यारस। कौन सी ग्यारस? देव उठनी ग्यारस। देव उठनी ग्यारस ये कब आती है? ये आती है कार्तिक शुक्ल एकादशी को। कौन सी? कार्तिक की जो शुक्ल एकादशी है। और इसी दिन से शुरू हो जाते हैं सावे, और क्या हो जाते हैं, आसिंद के सवाई भोज डीजे बजने शुरू हो जाते हैं। और क्या होते हैं, शादी ब्याह जो है वो कार्यक्रम सभी शुरू हो जाते हैं यहाँ से। ठीक है, सभी जो मंगल कार्य है वो यहाँ से शुरू हो जाते हैं। देव उठनी ग्यारस के दिन देव उठ जाते हैं, ठीक है, कार्तिक शुक्ल की एकादशी को। और इसे प्रबोधनी ग्यारस भी कहते हैं, प्रबोध प्रबोधिनी ग्यारस के नाम से भी जाना जाता है। और मांगलिक कार्य जो है इस ग्यारस से शुरू हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आती है कार्तिक पूर्णिमा। कार्तिक पूर्णिमा जो है, कार्तिक पूर्णिमा जिसे कार्तिक पूनम भी कहा जाता है, और कार्तिक पूनम के दिन जो है मेला भरता है। मेला कब भरता है? देखिए ये भरता है पुष्कर में। कहाँ पर? पुष्कर में मेला भरता है, पुष्कर अजमेर के अंदर कार्तिक पूर्णिमा के दिन। और ये जो मेला है ये है राजस्थान का सबसे रंगीन मेला। कौन सा? राजस्थान का सबसे रंगीन मेला जो है कौन सा है? वो है कार्तिक पूर्णिमा का मेला। कहाँ भरता है? पुष्कर के अंदर। राजस्थान का सबसे रंगीन मेला है ये, ठीक है। और यहाँ पर जो है इस मेले के अंदर जो पशु आते हैं वो कौन से होते हैं? गिर नस्ल के। गिर नस्ल कहाँ की है? आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ जरूर कि गिर नस्ल जो है ये कौन सी नस्ल है, कहाँ की नस्ल है, ठीक है। यहाँ पे गिर नस्ल का जो है पशु ज़्यादा आते हैं और उनकी खरीद फरोख्त की जाती है। अब देखिए अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र का, ये अजमेर मेरवाड़ा जो क्षेत्र है पुष्कर के अंदर अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है। अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा जो क्षेत्र है उस क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है। कौन सा है सबसे बड़ा? ये पुष्कर का मेला, कार्तिक पूनम का मेला जिसे हम कहते हैं कार्तिक पूर्णिमा का। और कार्तिक पूर्णिमा के दिन एक जगह और मेला भरता है। देखिए कई सारे मेले भरते हैं यहाँ। ये बताए कपिल मुनि का, कपिल कपिल मुनि का मेला कहाँ पड़ता है? कपिल मुनि का कोलायत, कोलायत झील के किनारे, जहाँ पर कौन सी जाति के लोग नहीं जाते? चारण जाति के लोग इस मेले के अंदर नहीं जाते हैं। कपिल मुनि का कोलायत बीकानेर के अंदर ये मेला भरता है, बीकानेर के अंदर ये मेला भरता है। और एक मेला है झालरा पाटन के अंदर, कहाँ पर? चंद्र भाभा मेला। कौन सा? चंद्र भाभा मेला, ये भरता है झालरा पाटन, झालरा पाटन के अंदर, झालरा पाटन झालावाड़, वहां पर चंद्र भाभा का मेला भरता है। कब भरता है? कार्तिक मास की पूर्णिमा को, यानी कार्तिक शुक्ल पंद्रह, कार्तिक मास की पूर्णिमा, और चांद पूरा और महीना पूरा। एक और मेला है चुरू, कौन सा है? चुरू में साहवा का मेला। कौन सा है? चौथा देखिए साहवा का मेला भरता है चूरू के अंदर। कहाँ पर? सुरू, सुरू नहीं चूरू, चूरू के अंदर भरता है मेला। और ये मेला सिखों का सबसे बड़ा, साहवा से सिख, और ये है सिखों का सबसे बड़ा मेला है, सबसे बड़ा मेला किस दिन बढ़ता है? कार्तिक मास की पूर्णिमा को। एक तो हो गया पुष्कर के अंदर राजस्थान का सबसे रंगीन मेला, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कार्तिक पूनम, इसलिए इसको कार्तिक पूनम कहा जाता है, ठीक है। कार्तिक पूनम से कपिल मुनि का मेला कोलायत बीकानेर के अंदर, चंद्र बाबा झालरा पाटन के अंदर, साहवा का मेला चूरू के अंदर, सिखों का सबसे बड़ा मेला, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं अगला माह हमारा अब आ रहा है मार्गशीर्ष। मार्गशीर्ष जिसे मंगसर भी कहते हैं और मर महीना भी कहा जाता है। और इस समय मांगलिक कार्य पर रोक लग जाती है, यानी कि कोई भी मांगलिक कार्य इस माह में नहीं करते हैं, इसे मान्यता है। और ये मार्गशीर्ष जो है आता है नवंबर दिसंबर के अंदर। इसके अंदर देखिए एक तो आती है काल भैरव जयंती। कौन सी? काल भैरव जयंती आती है।
तो बोलिए भैरवनाथ की जय। काल भैरव जयंती आती है मार्गशीर्ष कृष्ण अष्टमी को, जो कृष्ण अष्टमी होती है इस दिन ये आती है काल भैरव जयंती। और अगली आती है दत्तात्रेय जयंती। कौन सी? दत्तात्रेय जयंती। ये जयंती आती है मार्गशीर्ष की कृष्ण दशमी को। कौन सी? कृष्ण दशमी को यह जयंती आती है। और अगली आती है गीता जयंती। कौन सी? गीता जयंती। गीता जयंती जो आती है वो आती है शुक्ल एकादशी को। कब? शुक्ल एकादशी को। और अभी बताया था एक चंद्रभागा, चंद्रभागा का मेला है और चंद्रभागा एक नदी भी है झालरापाटन के अंदर, और उस दिन मेला भरता है कार्तिक पूर्णिमा के दिन, चंद्रभागा झालरापाटन के अंदर, ठीक है, उसे आप क्लियर कर लीजिएगा। अगला देखिए आप, पौष माह जो है ये दिसंबर जनवरी के बीच आता है और इसमें पौष माह के अंदर पौष बड़ा कार्यक्रम रखा जाता है और जयपुर, उदयपुर, कई सारी बड़ी सिटियों के अंदर यहाँ पर कई मंदिरों के अंदर पौष बड़ा कार्यक्रम रखते हैं और कई सारे श्रद्धालु इसमें भाग लेते हैं और भंडारे टाइप होता है और पौष बड़ा जो है वो वितरित किया जाता है सभी लोगों को प्रसाद के रूप में और कार्यक्रम चलता है पूरे पौष माह के अंदर। यही कार्यक्रम अलग अलग दिनांक में अलग अलग मंदिरों में ये कार्यक्रम चलता है। और इसमें जो जयंती आती है वो आती है तो पार्श्वनाथ जयंती, जो कृष्ण जो इसकी एकम होती है, पौष कृष्ण एकम उस दिन आती है। और मकर संक्रांति का त्यौहार जो है बहुत ही अच्छा त्यौहार है, पतंगे उड़ाते हैं सभी, सभी जो है यहाँ पर घर पे अपने मिठाइयाँ बनाते हैं और तिल पपड़ी बनाते हैं और ऐसी बना के सब खाते हैं और इस दिन दान पुण्य करते हैं, गायों को चारा डालते हैं। इससे कार्य इस मकर संक्रांति के दिन बहुत ही हर्षोल्लास के साथ सभी लोग करते हैं और मकर संक्रांति का त्यौहार मनाते हैं पौष कृष्ण की एकम के दिन, ठीक है। और अब आता है माघ महीना। माघ महीना जो है वो आता है जनवरी और फरवरी के अंदर। जनवरी फरवरी के अंदर माघ महीने के अंदर जो है तिल चौथ कार्यक्रम या तिल चौथ का जो है व्रत रखती है महिलाएं। कब रखती है? माघ कृष्ण की चतुर्थी को। देखिए एक मैंने बताया था आपको कि जो करवा चौथ का व्रत है वो आता है कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को, ठीक है। और उसी के साथ जो महिलाएं वो व्रत करती है वही महिलाएं जो है तिल चौथ का व्रत भी उनको करना अनिवार्य होता है, ठीक है, क्योंकि वो महिलाएं जो है तिल चौथ का व्रत भी करती है। उस दिन चौथ माता को प्रसन्न करने के लिए ये तिल चौथ का व्रत किया जाता है। और चौथ माता का जो मेला है वो भरता है चौथ का बरवाड़ा, जहाँ पे चौथ माता का मंदिर है। मैंने आपको बताया था जब मंदिरों के बारे में पढ़ाया था, उस वीडियो के अंदर बताया था हमने, आप उसको आप जाकर देखिए आई बटन के अंदर आपको मंदिरों के बारे में, लोक देवियों के बारे में जो है उसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो चलिए, ये मंदिर जो बना हुआ है सवाई माधोपुर के अंदर बना हुआ है। और माघ माह में एक आती है अमावस्या जो कहती है मौनी अमावस्या। इस दिन मनु का जो है जन्म दिवस माना जाता है और यहाँ पर जो है मौन व्रत रखा जाता है। इस दिन कौन सा व्रत रखते हैं? मौन व्रत, यानी कि किसी न किसी त्यौहार से कोई ना कोई, किसी न किसी त्यौहार से कोई ना कोई ऐसा व्रत जो है जुड़ा होता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो चौथ का जो व्रत है, कार्तिक की जो कृष्ण चतुर्थी होती है उस दिन करवा चौथ का व्रत रहता है और तिल चौथ के दिन जो है इस दिन भी व्रत रखा जाता है। शुक्ल पक्ष के अंदर माघ का जो शुक्ल पक्ष है इसके अंदर आती है वसंत पंचमी। कौन सी आती है? वसंत पंचमी। और वसंत पंचमी के दिन क्या होता है? इस दिन सरस्वती की पूजा होती है। किसकी? सरस्वती की पूजा होती है। कब होती है? वसंत पंचमी के दिन। और इसी दिन बालिकाओं को प्रोत्साहन देने के लिए गार्गी पुरस्कार का वितरण किया जाता है। वसंत पंचमी के दिन कौन सा? गार्गी पुरस्कार का वितरण किया जाता है।
बालिका शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप शिक्षक भर्ती की कोई परीक्षा दे रहे हैं तो उसके अंदर इस चीज़ का आपको ज्ञान होना चाहिए कि वसंत पंचमी के दिन जो है कौन सा पुरस्कार वितरित किया जाता है, गार्गी पुरस्कार बालिका प्रोत्साहन हेतु वितरित किया जाता है। और इस दिन किसकी होती है? सरस्वती की पूजा होती है, कृष्ण की पूजा होती है और कामदेव और रति की पूजा इस दिन की जाती है। और इसी दिन से वसंत पंचमी जो है, वसंत पंचमी कब आती है? माघ शुक्ल पंचमी को। कब आती है? माघ शुक्ल पंचमी को आती है, ठीक है। और इसी दिन से जो है वसंत ऋतु चालू हो जाती है। कौन सी? वसंत ऋतु चालू हो जाती है। बहुत ही सुहावना मौसम हो जाता है, ठीक है। और शेखावटी क्षेत्र में इस समय कौन सा नृत्य किया जाता है? शेखावटी क्षेत्र के अंदर शेखावटी क्षेत्र कौन सा है? शेखावटी क्षेत्र सीकर चूरू झुंझुनू। तो शेखावटी क्षेत्र में कौन सा नृत्य किया जाता है? ढप नृत्य किया जाता है। कौन सा? ढप नृत्य किया जाता है, ठीक है। इस चीज को भी आप नोट कर लीजिए साथ के साथ। और अब आती है माघ पूर्णिमा। कौन सी? माघ की जो पूर्णिमा आती है, देखिए माघ पूर्णिमा जो है दक्षिण राजस्थान के अंदर बहुत ही बड़ा त्योहार माना जाता है माघ पूर्णिमा को दिन। क्यों माना जाता है? क्योंकि इस दिन जो है माघ पूर्णिमा के दिन एक मेला भरता है। मेला कहाँ भरता है? ये भरता है नवा टापरा। नवा टापरा जो है साबला के अंदर। साबला कहाँ? डूंगरपुर। साबला डूंगरपुर के अंदर एक बहुत ही मेला भरता है जिसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। इस मेले को क्या कहा जाता है? आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। ये साबला जो नवा टापरा ये गांव कहाँ स्थित है? ये गांव स्थित है जो त्रिवेणी संगम बना हुआ है सोम माही जाखम का। कौन सा? सोम माही जाखम। सोम माही और जाखम नदी का जो त्रिवेणी संगम है उसके समीप ये गांव बसा हुआ है और वहां पर यहाँ पर ये मेला भरता है जिसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। और एक मेला यहीं पर इसके पास में पड़ता है बेणेश्वर धाम का मेला। बेणेश्वर धाम का मेला, जहां पर ये जो बेणेश्वर धाम है ये संत मावजी द्वारा, संत मावजी द्वारा स्थापित किया गया था बेणेश्वर धाम, जहां पर कि शिवलिंग है और ऊपर ही वहां पर शिवलिंग बनी हुई है। एक मंदिर है त्रिवेणी संगम के पास में बेणेश्वर धाम, आदिवासियों का महाकुंभ। माघ पूर्णिमा के दिन ये मेला भरता है। अब आता है दोस्तों फागण महीना यानी कि फाल्गुन मास। कौन सा? फाल्गुन माह जो आता है ये आता है फरवरी और मार्च के बीच। कब आता है? फरवरी और मार्च के बीच। फरवरी और मार्च में ये फाल्गुन यानी फागण महीना आता है। अब इस दिन क्या होता है, देखिए इसके अंदर आती है एक तो शिवरात्रि। कौन सी रात्रि? शिवरात्रि, महाशिवरात्रि इसके अंदर आती है फाल्गुन मास के अंदर, ठीक है। और कब आती है? ये आती है त्रयोदशी, फाल्गुन की जो कृष्ण त्रयोदशी होती है, कृष्ण त्रयोदशी यानी कि कृष्ण तेरस, फाल्गुन की कृष्ण तेरस के दिन जो है महाशिवरात्रि आती है। और इस दिन मेले भरते हैं। देखिए मेले कहाँ कहाँ भरते हैं शिवरात्रि के दिन? ये भरते हैं एक तो कैलाशपुरी के अंदर। कैलाशपुरी कहाँ है? कैलाशपुरी है उदयपुर के, उदयपुर में है कैलाशपुरी, यहाँ पर मेला भरता है। दूसरा मेला भरता है सिवाड़ या शिवाड़। कहाँ पर? सिवाड़ या शिवाड़, ये है सवाई माधोपुर। कहाँ पर है? सवाई माधोपुर के अंदर ये मेला भरता है। और अगला जो है वो है सोवती मेला। कौन सा? सोवती।
सोरती का मेला है, ये मेला भरता है त्रिवेणी संगम बिगोद के अंदर। कौन सा? बिगोद के अंदर जो है, बिगोद में त्रिवेणी संगम है। देखिए कौन कौन सी नदी का त्रिवेणी संगम यहाँ बना हुआ है, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि बिगोद के अंदर कौन कौन सी जो नदी है उनका त्रिवेणी संगम बना हुआ है। ठीक है, यह है भीलवाड़ा के अंदर। ठीक है, एक तो बनास नदी है और दो नदी और कौन कौन सी है आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसे बताएंगे। अब अगला देखिए आप, यहीं पर एक करौली में पशु मेला भी बढ़ता है शिवरात्रि के दिन। कौन सा पशु मेला भरता है करौली में। ठीक है, और यहाँ पर कौन सी हरियाणवी नस्ल जो है, हरियाणवी, हरियाणवी नस्ल यहाँ पर प्रमुख रूप से आती है और इनका जो है क्रय विक्रय किया जाता है। ठीक है, हरियाणवी नस्ल के जो पशु होते हैं उनका क्रय विक्रय किया जाता है। कहाँ पर? करौली के अंदर पशु मेला शिवरात्रि के दिन पड़ता है। और एक जयपुर के अंदर जो मंदिर है, शिव जी का मंदिर है मोती डूंगरी पर, वहां पर जो है केवल वर्ष में एक ही बार शिवरात्रि के दिन वहां पर जो है मेला भी भरता है और वर्ष में एक बार ही दर्शन किए जाते हैं। अब इसके बाद है हारे का सहारा खाटू श्याम हमारा। तो खाटू श्याम जी का जो मेला है, खाटू श्याम मेला, ये मेला कब भरता है? देखिए ये मेला भरता है फाल्गुन मास के अंदर और फाल्गुन की जो एकादशी और द्वादशी है शुक्ल पक्ष की, फाल्गुन के जो शुक्ल पक्ष की एकादशी, एकादशी और द्वादशी यानी कि ग्यारस और बारस, ग्यारस और बारस के दिन ये मेला भरता है। ठीक है, कहाँ पर भरता है? खाटू श्याम जी सीकर। और यहाँ पर जो है खाटू श्याम जी के अंदर बर्बरी जो था, बर्बरी के सिर की पूजा होती है, बर्बरी के सिर की पूजा होती है, सिर की पूजा, केवल उनके शीश की पूजा की जाती है। किसके? बर्बरी के। अब देखिए एक आती है फाल्गुन मास के अंदर, क्या आती है दोस्तों? फाल्गुन मास में आती है होली। होली खेले रघुवीरा अवध में होली। तो होली कब आती है? देखिए वो आती है फाल्गुन मास में। कब? फाल्गुन की पूर्णिमा को। कौन सी पूर्णिमा? फाल्गुन की पूर्णिमा, पूर्णिमा फाल्गुन। ठीक है, तो फागुन महीना हुआ कंप्लीट और हमारी होली हुई कंप्लीट। ठीक है, फाल्गुन की जो पूर्णिमा, जैसे पूर्णिमा आती है क्या होता है, माह जो है वो हो जाता है पूरा समाप्त। ठीक है, तो ये हो गया आपके राजस्थान आर्ट एंड कला के अंदर फाल्गुन कंप्लीट। अब मैं आपको अगले वीडियो के अंदर बताऊंगा चैत्र, वैशाख और जेठ, आषाढ़। ठीक है, तो तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। साथ ही आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ठीक है, have a nice day.